आज हम लोग 11 अप्रैल के लिए महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स देखेंगे। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, अल्फ़ाबेट कंपनी ने सार्वजनिक ड्रोन सेवा की शुरुआत किस देश में की है? तो आपके ऑप्शंस हैं A Australia, B America, C Bharat, D इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया जहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं स्कॉट मॉरिसन, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबेरा और यहाँ का सबसे बड़ा शहर है सिडनी। तो अल्फ़ाबेट कंपनी जिसके फाउंडर हैं लैरी पेज और सर्गी ब्रिन और इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया यूएस में। और हम लोग अब आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बीएसई ने किस बैंक के साथ मिलकर स्टार्टअप प्लेटफॉर्म को मजबूत करने के लिए साझेदारी की है? आपके ऑप्शंस हैं A H D F C bank, B S B I bank, C UCO bank, D Canara bank. तो इसका जो सही आंसर है वो है option A H D F C bank. H D F C जिसका फाउंडेशन 1994 अगस्त में हुआ था, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है और इसके जो नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन है वो है श्यामला गोपीनाथ और इसके जो एमडी हैं उनका नाम है आदित्य पुरी। हमारा अगला क्वेश्चन, इंडियन ओवरसीज बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में किसने कार्यभार संभाला? आपके ऑप्शंस हैं A Karnam Sekar, B R A Sankaranarayanan, C Chanda Kochhar, D इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो इसका उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन ए कर्णम शेखर। कर्णम शेखर। तो कर्णम शेखर जो है इनका जो कार्य है वो 1 जुलाई 2019 से शुरू होगा, जो कि 1 जनवरी 2020 तक खत्म हो जाएगा। इंडियन ओवरसीज बैंक जिसका हेडक्वार्टर चेन्नई तमिलनाडु में है। हमारा अगला क्वेश्चन, किस भारतीय क्रिकेटर को विजडन्स लीडिंग क्रिकेटर के रूप में नामित किया गया? तो इसके ऑप्शंस हैं A Virat Kohli, B Rohit Sharma, C M S Dhoni, D Dinesh Karthik. तो इसका जो आपका उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन ए विराट कोहली। और विराट कोहली ये 30 वर्षीय भारतीय क्रिकेटर हैं जिन्होंने सैंतालीस अंतर्राष्ट्रीय पारियों में 2018 में अड़सठ दशमलव तीन सात के औसत से 2735 रन बनाए, जिसमें 1109 अर्धशतक शामिल है। कोहली को विजडन के five cricketers of the year के रूप में चुना गया है। साथ ही साथ स्मृति मंधाना जो है हमारी भारतीय महिला क्रिकेटर, उन्हें भी इस अवार्ड के लिए चुना गया। अब आगे हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस कंपनी ने उषा मार्टिन के व्यवसाय का अधिग्रहण किया?
तो इसके ऑप्शंस हैं A SAIL, B BHEL, C Tata, D GAIL. तो इसका जो आपका सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी टाटा। टाटा के जो ब्रैकेट में टी एस I L लिखा हुआ है उसका मतलब होता है टाटा स्पंज आयरन लिमिटेड। तो टाटा स्पंज आयरन लिमिटेड की स्थापना 1982 में की गई थी और इसने उषा मार्टिन का अधिग्रहण चार हज़ार चौरानवे करोड़ में किया है। इसके जो एमडी और सीईओ हैं वो है संजय कुमार पटनायक। और सेल जिसका फुल फॉर्म होता है steel authority of India limited, BHEL Bharat heavy electronics limited और गेल जिसका होता है gas authority of India limited. अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, सीआरपीएफ के शहीद सैनिकों के परिवारों के लिए सीआरपीएफ वीर परिवार ऐप किसने लॉन्च किया है? तो आपके ऑप्शंस हैं ए राष्ट्रपति, बी प्रधानमंत्री, सी रक्षा मंत्री, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ए राष्ट्रपति। राष्ट्रपति हमारे जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम है रामनाथ कोविंद और प्रधानमंत्री जो हैं नरेंद्र मोदी और रक्षा मंत्री जिनका नाम है निर्मला सीतारमन। अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में डब्ल्यू ई एफ का कितना कितनवा संस्करण आयोजित किया गया? तो आपके ऑप्शंस हैं सोलहवा, बी सत्रहवा, सी पंद्रहवा, डी चौदहवा। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी सत्रहवा। डब्ल्यू ई एफ का मतलब होता है world economic forum. World economic forum की स्थापना जनवरी 1971 में की गई थी, जिसका हेडक्वार्टर कोलोग्नी स्विट्जरलैंड में है और इसके जो चेयरपर्सन है उनका नाम है क्लॉस श्वाब। हमारा अगला क्वेश्चन, कवि और स्वतंत्रता सेनानी कायरा किन्हाना राय का हाल ही में निधन हुआ, इनका संबंध किस राज्य से है? तो आपके ऑप्शंस हैं A Karnataka, B Kerala, C Tamil Nadu, D Assam. तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन बी केरल। हमारा next question, Yutu lunar rover ने चंद्रमा पर 170 मीटर की यात्रा की, यह किस देश द्वारा लॉन्च किया गया? आपके ऑप्शंस हैं ए भारत, बी रूस, सी चीन, डी यूएसए। तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी चीन। तो चीन के इस lunar rover U two two ने चीन के राष्ट्रीय अंतरिक्ष प्रशासन के चंद्र अन्वेषण और अंतरिक्ष कार्यक्रम केंद्र सी एन एस ए के अनुसार चंद्रमा की सुदूर 170.92 मीटर की दूरी तय की। यह पिछले साल जो तीन चंद्र दिनों की अवधि के दौरान कुल एक मीटर चला था और तीसरे दिन इस रोवर ने चंद्रमा पर पत्थरों और पटरियों पर वैज्ञानिक परीक्षण किया।
हमारा अगला क्वेश्चन, के एम मणि का निधन 9 अप्रैल को हुआ, वह किस राज्य से कांग्रेस के अध्यक्ष थे? तो आपके ऑप्शंस हैं A Andhra Pradesh, B Telangana, C Karnataka, D Kerala. तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी केरल। तो ये केरल कांग्रेस के अध्यक्ष थे जिनका निधन 9 अप्रैल को हो गया। इन्होंने 1965 में गठन के बाद से बावन वर्षों तक पाला विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व किया था। अब तक उन्होंने निर्वाचन क्षेत्र से सभी तेरह चुनाव जीते हैं और उन्होंने सबसे लंबी अवधि के लिए वित्त विभाग की जिम्मेदारी संभाली थी और साथ ही साथ तेरह बजट पेश किए थे। तो इसी के साथ आज हम लोग का ये करंट अफेयर्स का वीडियो समाप्त होता है। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि आज से लोकसभा के चुनाव शुरू हो रहे हैं, तो आप सभी लोगों से मेरा ये बहुत खास रिक्वेस्ट है कि आप लोग घर से निकलें और अपना जो अमूल्य अनमोल जो वोट है आपका, उस वोट को ज़रूर से ज़रूर दें और एक सच्चे नागरिक होने का जो एहसास है उसे प्राप्त करें। और आपके वोट से हमारे देश का भविष्य बहुत ज़्यादा सुधर सकता है, ये आप लोग को पता ज़रूर होना चाहिए। तो आप लोग प्लीज़, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, लोकसभा के इस महापर्व में, हमारे देश के इस महापर्व में ज़रूर से ज़रूर शामिल हो और इस देश के भविष्य को सुधारने में अपना अमूल्य से अमूल्य योगदान दें। सो जय हिंद।